सुबह जल्दी उठना समेरे साथ बोलो फिर पांसाथ बात बहुत जरूरी है लाश्र की माता भूमिही सब बोलो माता भूमिही पुत्रों हम प्रतिव्याहा मात्री देवो भवा मात्री देवो भवा पित्री देवो भवा आचार्य देवो भवा अतिति देवो भवा रास्ट देवो भवा मैं सुबह उठते ही न सब से पहले ऐसे धरती माता को उठते ही मेरा नियम है, ऐसे ही, बच्पन में मान में सिखाया था सबसे पहले मैं धर्ती माता को प्रणाम करता हूँ और संकल्प लेता हूँ कि जब तक मेरे शरीर में खोन के आखरी बूंद रहेगी भारत माता के साथ धोखा और गद्दारी नहीं करूँगा भारत माता का यश गोराव बढ़ाऊंगा दूसरा माता पिता को प्रणाम करता हूँ सन्यासी हो करके भी माता पिता ऐसे प्रत्यक्ष तो मिलते नहीं लेकिन माता पिता इस धर्ती के भगवान है, उन्होंने हमें जर्म दिया है फिर गुरू सत्ता रिष्ची सत्ता को प्रणाम करता हूँ आप लोग सुबह उठके ऐसे प्रणाम करके पानी पीना सुबह उठके क्या पीना बोलो पानी पीना इसे सैकडू बिमारी नहीं होती है बीपी नहीं होता है हाट की प्रोब्लम नहीं होती है इसे पेट की गया सैसी डीटी बवासीर की बिमारी, चमडी की बिमारी नहीं होती है, बहुत बिमारी नहीं होती है सुबह उठके क्या पीना बोलो पानी फिर नास्ता हलका करना खाना चबा चबा के खाना खाने के एक घंटे बाद पानी पीना दूद के साथ नमक नहीं खाना रात को दही मत खाना बिहार में तीनू टाइम दही छास खाते हैं सुबह, धोपेर, शाम शामवाला बंद कर दो इसे जोडों मेदार्द और एलरेलिजी का प्रोबलम और बहुत सा ओटोमेंड डिजीज होता है छोड़ी-छोटी चीजों का ध्यान रखो वाद का बीमारी है तो खटी चीज नहीं खाना पित का बीमारी है तो गरम चीज नहीं खाना चोटी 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 चीजों का ध्यान देना और एक चीज जरूर करना दो मिनट ऐसे ताली बजाना यहां से थाराइड, यहां से किड्नी, यहां से सूगर यहां से हाट, यहां से आँख, यहां से कान यह पूरा, यहां से आंक, यहां से कान, यहां से फेपड़ा, यहां से पेट, यह साब बिमारी ठीक हो जाता है दो मिनट ऐसे ताली के साथ गाओ, देखो ऐसा दो मिनट ताली के साथ ऐसे, ऐसे जोर से बजा लो, ऐसे ऐसे दो मिनिट ताली बजा लोगे तो इससे बहुत सी बिमारी दूर हो जाते है तो रोज सुबह उठते हो कोई दोड़ता है कोई रनिंग करता है कोई वाग करता है वैसे देखो रनिंग करने से वाग करने से जिम जाने से किसी भी प्रकार की फीजिकल एक्टिविटी से सब सच्छा है योग सुरी नमस्कार करो, दंड़ बैठा के लागाओ, प्रणायम करो, आसन ध्यान करो दो मिनट ऐसे करना, फिर एक बार हाथ उटा करके हस के दिखाओ फिर से एक बार जोर से ऐसा हसने से सब भी भारी दुर होती है जो दुखी रहते, नाराज रहते, परिशान रहते, उल्टा-फुल्टा सोचते रहते, नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव आइक्शन, रोंग आइक्शन में रहते है उनको जीवन में बहुत प्रोब्लम होती है तो खुश रहना, मुस्कराते रहना भगवान ने मनश्य बना दिया एक आदमी के शरीर की कीमत कम से कम 400-500 करोड रुपए है लीवर किड़नी हाट एक एक सैल से ले करके आदमी की कीमत कितनी है कम से कम 400-500 करोड रुपए का एक आदमी है दिमाग तो बेश कीमती, इसकी तो कोई कीमती नहीं है अब इतना भगवान से पा करके फिर भी तुम दुखी हो करके जीओ खुश रहो, हसो, मुस्कुराओ और अच्छ अच्छे काम करो